Good morning students, this is Pranisha, your class teacher and this is your GK class. Today, I am going to teach page number 10, okay, order in school. Actually, ये music room का मैं पहले अप्रोड कर चुकी हूँ वीडियो, लेकिन आप लोगे ने बुक में नहीं किया था, इसलिए फिर से ये पड़ा रही हूँ, okay. अब इस्कूल में क्या कर रखा हुआ होता है, से यहां पर, the school is in a mess. Can you help put everything in order? इस्कूल क्या हुआ है, इस्कूल में चीज़े इदर उदर हुआ है, तो आप लोग को क्या करना है, order में रखना है, अब जाईलो फोन का यहां पर मिलाएंगे आप. After that, flute, flute को यहां पर रखेंगे. Drum, drum को यहां पर रखेंगे. And after that, triangle, triangle को यहां पर रखेंगे. And next one is your library. Library, library अभी हम क्यों करा रहे है, क्योंकि यह music room पहले कर चुके है, अब यह library का क्या है? Library मतलब क्या होता है, स्टुडेंट्स? हिंदी में इसको बोलते पुस्तकाला है, ओके? Library में बोलो सारा बुक्स होता है, ओके? अब आमारी स्कुल में क्या क्या है, यहां पर देखिएगा. Library, write the missing letters, आप लोग को क्या करना है, यहां पर जो भी missing letters है, आप लोग को यहां पर बढ़ना है, that means लिखते इस्तान आप लोग को बढ़ना है. ओके, अब यहां पर क्या प्या है, rhyme books, rhyme books का मतलब होता है, rhyme वाला books, activity books, activity में क्या होता है, activity में बहुत साड़ा चीजे होते हैं, जो आप लोग को करना होता है, ओके? activity book, and number book, number book में क्या होता है, math से related होता है, यह number book, okay, and last one is your story book, अब story book में क्या होता है, story book में आपको होता है, बहुत सारा story, okay, बहुत सारा story होता है, story books में, understood, hope you understood about page number 10, thank you.